दोस्तों धर्ती का इतियास काफी खतरनाक रहा है क्योंकि आज से लाकों करोडों साल पहले धर्ती पर काफी खतरनाक जीव मोजूद थे और ये आज के समय में पाए जाने वाले जीवों से काफी ज़्यादा बड़े और खतरनाक थे और उनीक खतरनाक जीवों में से आज हम ऐसे दो जीवों की बात करने वाले हैं जो कि अपने समय में काफी खुखार थे हालांकि ये दोनों ही जीव अलग-अलग समय में पाए जाते थे लेकिन तब क्या होता जब ये दोनों ही जीव एक ही समय में पाए जाते और इन दोनों का अमना सामना हो जाता तो इस लड़ाई का विजेता कौन होता आज का वीडियो इसी टोपिक पर होने वाला है तो चलिए बिना टाइम बर बात किये सूरू करते हैं सबसे पहले बात करते हैं टाइटेनों बुआ की दोस्तों ये कापी विशाल आकार का साफ हुआ करता था और ये आज के समय में पाए जाएने वाले सबसे बड़े साफ एनाकोंडा से भी चार गुना बड़े होते थे जहां इनकी लंबाई 12.8 मिटर थी यानि की लगबग 42 फिट इसके अलावा इनका वजन लगबग 1100 किलोगराम तक होता था दोस्तों टाइटेनों बुआ कापी खतरनाक साफ था और ये बड़े बड़े जियों को एक ही बार में निंगल जाता था जिसके अंदर कापी बड़े बड़े डाइनासोर और मंगरमच सामिल थे लेकिन वो मंगरमच आज के मंगरमचों के मुकाबले कापी बड़े और खतरनाक थे लेकिन फिर भी ये सांप उन्हे आसानी से निंगल जाता था टाइटेनों बुअ के पास सबसे कतनाक जकड़ने की ताकत थी जिस कारणी अपने सिकार को जकड़कर माड डालते थे और पिन सिकार के मनने के बाद उसे निंगल जाते थे दोस्तों ये सांप काफी खतनाग कंडिशन में भी सरवाइव कर पाते थे ये सांप लगबग 90 डिग्री टेमपरेजर होने पर भी अपने आपको जिन्दा रख सकते थे हलांकि ये सांप चलने में तोड़े सुस्त होते थे क्योंकि इनका सरीर और आकार काफी बड़ा था लेकिन फिर विये सबसे खतनाग जियों में से एक था तो चलिए अब बात करते हैं सेबर टूथ टाइगर की दोस्तों सेबर टूथ टाइगर के पाए जाने के जिवास में 1842 के अंदर ब्राजील के अंदर मिले थे जिसके बाद ये पता चला कि ये जानवर भी एक्जिट किया करते थे लेकिन कमाल की बात ये थी कि सेबर टूथ टाइगर के दांत लगबग 7 इंच लंबे होते थे और इसके अलावा ये लगबग 300 किलो तक वजनी होते थे सबसे बड़ा सेबर टूथ टाइगर लगबग 480 किलोग्राम का माना गया है और इसकी लंबाई वज उंचाए की बात करे तो ये 2.3 मिटर लंबे और 1.2 मिटर उंचे होते थे लेकिन इनका सरीर कापी मस्कुलर हुआ करता था और ये अपने से कई गुना बड़े और भारी जानवरों को भी मार गिराते थे जिससे इनके पास ताकत भी बहुत ज़्यदा हुआ करती थी जब सेबर टूथ टाइगर सिकार पर हमला करते थे तो ये सबसे पहले सिकार पर अपने लंबे और नुकिले दांद गड़ा दिया करते थे और फिर उसके सरीर को चीर पाड डालते थे क्योंकि सेबर टूथ टाइगर के दांद किसी तलवार की तरह होते थे जो की काफी पेने होते थे इसके अलावा सेबर टूथ टाइगर की रफ्तार 45-55 किलोमिटर प्रति गंटे की होती थी जिस कारण ये दोड़ कर भी अपने सिकार को आसानी से पकड़ लेते थे तो दोस्तों यहाँ पर दोनों ही जानवर अपने अपने समय के काफी खतनाग शिकारी थे लेकिन वहीं बात आती है इन दोनों दानों के बीच लड़ाई की तो यहाँ पर सेबर टूथ टाइगर भी काफी खतनाग थे क्योंकि उस समय इनसे हर जानवर डरा करता था और वहीं टाइटेनों भूआ भी काफी खतनाग शाँप था लेकिन इस साप का आकार सेबर टूथ टाइगर के मुकाबले काफी बड़ा था जिस कारणिये किसी भी सेबर टूथ टाइगर को आसानी से जकड़ कर मार सकते थे इसलिए इस फाइट के अंदर ज़्यादा जीतने के चांस टाइटेनों भूआ के ही है आलाइंकि यहाँ पर सेबर टूथ टाइगर भी जीत सकता है क्योंकि यह टाइटेनों भूआ के मुकाबले काफी ज़्यादा फूर्तिले होते थे लेकिन फिर भी इस लड़ाई का ज़्यादा एडवनटेज टाइटेनों भूआ के पास ही है खेर दोस्तों आपका इस फाइट के बारे में क्या कहना है आप भी अपनी राए कमेंट बोक्स में बता सकते हैं तो इसी के साथ आज के इस वीडियो को यहीं खतम करते हैं और अगले वीडियो में मिलेंगे एक नई टोपिक के साथ तब तक के लिए बाई